नमस्का दोस्तों तो कैसे आप लोग तो आज से मैं गैज़ेट वाल चैनल पर एक नया सीरी शुरू करने बाला हूँ अगर आप मेरे पूराने सब्सक्राइबर हो तो आपको बता हूँगा कि मैंने मोबाइल प्रोसेसर के उपर बहुत सारे वीडियो बना चुका हूँ और मैं रेगूररली उसके उपर वीडियो बना तो लेकिन आप में से बहुत लोग ने मुझे कहा था कि PC या पर लैप्टॉप प्रोसेसर या पर जो ग्राफिक्स का न होता है उसके उपर भी वीडियो बना इसलिए आज से मैं नया वीडियो सीरी शुरू करने बाला हूँ जिसमें मैं सेम प्राइस में एबेल एबेल दो कमपनी का जो प्रोसेसर उसके बीच में मैं कॉम्परेसर शुरू करूँगा और वैसे आज दोपर को मैं एक लाफटॉप देख रहा था कि मैंने देखा कि सेम प्राइस रेंज में एक इंटेल और एक राइजन दोनों प्रोसेसर आवेले बेल है और मुझे मिनिमाम चार से पांच घंटा लगा एक समझने के लिए कि सेम प्राइस में दो प्रोसेसर में इसे कॉंसेसर से ब्यातर है जो कि है राइजन 7 3750H और दूसरा है इंटेल i7 9750H दोनों में से कौन से सब से ब्यातर है और क्यूं सब से ब्यातर है तो चली शुरू करते आचका वीडियो बिना खोई वक्त कब और एक बीटियो शुरू करने से पहले अगर आप ग्याजल चल पर नहें और ऐसे वीडियो आगे भी देखना चाहते तो ग्याजल चल को सब्स्रीप करने बिल्कुली मात भूलिएगा और एक कॉंपरेशन शुरू करने से पहले मैं आपको एक चीज कहा दू यह दूनों ही दारासल लैप्टाप प्रोसेसरे इसलिए ए चीज धियान में रखना तो यह जो राइजन 7 बाला सीप्यू यह लांच हो आता 2019 quarter 1 पे और यह जो इंटेल i7 बाला मॉडिल यह लांच हो आता 2019 quarter 2 पे अगा दूनों प्रोसेसर के कोर काउंट की बार में बात करे तो राइजन 7 में हमें मिलता है 4 core 8 thread और इंटेल i7 में मिलता है 6 core 12 thread तो अब्वियसली पार्फोर्मेंस के मामले में इंटेल बेटर पार्फ architecture मतलब यह आपर जो राइजन बाला CPU यह आपको थोड़ा सा ज्यादा battery efficiency देगा और अगर दोनों प्रोसेसर के TDP मतलब एक प्रोसेसर ऑपरेट करने के लिए कितना पावर यूज करता है अगर आम उसके बार में बात करे तो राइजन 7 35 watt पे काम करता है और इंटेल i7 45 watt प प्रोसेसर कोड़े उसका नामे कॉफी लेक एच और अगर माइक्रो आर्खिटेक्चर की बात करे तो राइजन 7 का नामे जेन प्लास आर्खिटेक्चर और इंटेल को 9th जेनरेशन का नामे कॉफी लेक आर्खिटेक्चर तो अब हम देखते हैं दोनों का RAM सपोर राइजन 7 और इंटेल i7 दोनों में हमें dual channel RAM support मिलता है राइजन 7 में DDR4 RAM with 24 MHz सपीड पे हमें मिलता है लेकिन अगर आगर आप Intel i7 के बात करें तो आगर RAM LPDDR3 होता है तो उस पर हमें सपीड मिलता है 1866 MHz और अगर RAM होता है DDR4 तो उस पे हमें मिलेगा 2666 MHz और अगर RAM size की बात करें तो में maximum 120 GB तक कर RAM मिलेगा और इसका bandwidth 41.8 GB per second और अगर cache memory के बात करें मैं पहले cache memory के बार में आपका थोड़ा से information दे दूँ एक ऐसा fast memory होता है जो कि हर एक processor में होता है आप बस यह चीज समझ लिजे जीजिए जीश प्रोसेसर के अंदर एक cache memory जितना ज्याधा होता है उस प्र Ryzen 7 और Intel i7 दोनों का कर comparison करें तो L1 cache instruction, L1 cache data, L2 cache और L3 cache सभी को अगर हम मिला दे तो Intel i7 का overall cache memory ज्याधा है तो मतलब overall performance का नुसर Intel i7 बेटर है और अगर CPU speed के बात करें तो Ryzen 7 का base speed है 2.3 GHz और turbo speed मतलब overclock speed है 4.0 GHz और Intel i7 का base speed है 2.6 GHz और turbo speed है 4.5 GHz और अगर multiplier की बात करें वैसे multiplier के बाड़े मैं बाद में एक वीडियो details में बनाऊगा आप बस एस समझ लिजे multiplier दरसाल एक processor के overall performance को कई गोना increase कर सकता है तो Ryzen 7 में 23 multiplier और 40 turbo multiplier मिलता है और Intel i7 में 26 multiplier और turbo multiplier मिलता है 45 मतलब overall performance यहां पर Intel का तो ज्यादा ही होगा तो यह सब तो होगे इसका hardware definition आप ज़रा है इसका benchmark देख लेते हैं और एक चीज़ में आपको कह दूँ जैसे हम mobile processor में अगर किसी smartphone का Antutu benchmark ज्यादा होता है तो जब हम उसे real life में इस्तेमाल करते है तो हमें लगता है कि इसका score ही Antutu में ज्यादा है लेकिन real life में उतना अच्छा नहीं है लेकिन PC market में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है हर एक PC को देखा जाता है कि वो कितना powerful है benchmark की जरिए अगर benchmark ज्यादा होता है मतलब real world में भी उसका performance ज्यादा होगा PC CPU से mobile CPU का यही सबसे बारा difference है जैसे mobile CPU में हम benchmark के उपर भरोसा नहीं कर सकते लेकिन PC world में हमें benchmark के उपर ही सबसे ज्यादा भरोसा करना पड़ेगा तो Cinebench R15 benchmark score में Ryzen 7 single core में score करता है 150 और multicore में score करता है 802 और Intel i7 single core में score करता है 182 और multicore में score करता है 1189 तो Cinebench R15 score में Intel i7 बेटर है और अगर हम Cinebench R20 की बात करे उसमें Ryzen 7 single core में score करता है 367 और multicore में score करता है 1809 और Intel i7 single core में score करता है 441 और multicore में score करता है 2653 मतलब यहाँ पर भी Intel i7 बेटर है और अगर Passmark score की बात करे तो Ryzen 7 यह पर score करता है 8457 और Intel i7 score करता है 11000 के आसपस और अगर Geekbench V2 की बात करे तो Ryzen 7 यह पर single core में score करता है 3768 और multicore में score करता है तो यहां पर Ryzen 7 सिंगल कोर में स्कोर करता है 800 के आसपास और Multicode में स्कोर करता है 3100 के पासपास और Intel i7 सिंगल कोर में स्कोर करता है 1100 के आसपास और Multicode में स्कोर करता है 5600 के आसपास अब हम जाले देख लिए दोनों परसेसर में क्या inbuilt graphics card यूज हो आ है तो Ryzen 7 में जो inbuilt graphics काड़गो है Radeon Vega 10 mobile GPU जिसका speed is 1400 MHz और Intel i7 9th generation CPU में जो graphics काड़गो है UHD 630 Intel graphics का, जिसका speed is 350 MHz देखिए, on paper, Intel का GPU बहुती काम होना चारिए, क्योंकि इसका speed Ryzen से आदे से भी हाँ था है लेकिन इसका अगार benchmark score देखे, यह दरासल है Blender 2.81 का score Blender दरासल इस तरह का software है, आप बस यह समझ लिजे, इसके जरी हम complex 3D graphics बना सकते तो Ryzen 7 यह जो Blender 2.81 इसे रान ही नहीं कर पाता, लेकिन Intel i7 इसमे 307 score करता है और अगर हम इसके FPS की बात करें, बन्दा frame per second की बात करें, तो AP64 में Ryzen 7 score करता है 112 G Flops और Intel i7 score करता है 120 G Flops के आसपास, तो आप बड़ी इस वीडियो के conclusion की, आपने पूरे वीडियो में देख लिया, प्रोसेसार आर्टिटेक्चर मतला बैटारी एफिशेंसी को छोड़के, बाकि साभी ममल में, CPU के उपर मैंने जितने सारे benchmark score देखा, सभी में Intel i7 का particular model जीच जाता है, ग्राफिस कार्ट का मैंने जितने benchmark score देखा, सभी में Intel का particular processor जीच जाता है, और मैंने आपको ये भी दिखाया कि इसका जो overall RAM speed वह भी Intel का बेटारे, तो इसे हमें एई चीज कह सकते, Intel i7 का special mobile CPU, Ryzen 7 की special mobile CPU से बिटारे, तो आज के वीडियो जी तक उमीद है, तो आज के पहला CPU comparison वीडियो आपको पसंद होगा, वैसे future में आप और ऐसे कौन-कौन से PC CPU के उपर ऐसे वीडियो देखना चाहते है, मुझे इसे commentator में बताना, य आप इस वीडियो के description में देख लिए ना, मैंने एक telegram का group बना है, उधर आप मुझे directly message कर सकते हैं, जिसके बादे से मैं उस topic के उपर वीडियो ज़रूर बना सकूंगा, तो मिलत अगली वीडियो पे तक तक stay tuned and always remember, think positive, be positive, thank you.